हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है आपके अपने YouTube channel future online classes में। आज हम इस वीडियो में बिहार सिपाही भर्ती परीक्षा जो 2021 में होने वाली है, उसके लिए हिंदी के टॉप 15 क्वेश्चन को लेकर आया हूं। तो आशा करता हूं कि यह वीडियो आपको अच्छा लगेगा। तो चलते हैं इसके क्वेश्चन के ऊपर। फर्स्ट क्वेश्चन है, नए इलाके में काव्य संग्रह के लिए अरुण कमल को कौन सा पुरस्कार मिला? तो नए इलाके में काव्य संग्रह के लिए अरुण कमल को निम्न में से साहित्य अकादमी पुरस्कार मिला। तो इसका जो आंसर है वो ऑप्शन ए है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जयप्रकाश नारायण का जन्म हुआ था। तो जयप्रकाश नारायण का जन्म जो है 1902 ईस्वी में हुआ था और जयप्रकाश नारायण को जेपी के भी नाम से जाना जाता है, तो इसे भी आप याद कर लेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गुप्त जी को साहित्य जगत में किस नाम से संबोधित किया जाता है? तो गुप्त जी को साहित्य जगत में निम्न में से दत्ता के नाम से संबोधित किया जाता है। तो इसका जो आंसर है वो ऑप्शन डी है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, शिवपूजन सहाय का जन्म कब हुआ था? तो शिवपूजन सहाय का जन्म जो है अठारह सौ तिरानवे ईस्वी में हुआ था। तो इसका जो आंसर है वो ऑप्शन बी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कबीर जी पेशे से थे। तो कबीर जी पेशे से जो थे वह एक बुनकर थे। तो इसका जो आंसर है वो ऑप्शन बी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पद्मा सचदेव को 1971 ईस्वी में किस कविता संग्रह के लिए साहित्य अकादमी पुरस्कार प्राप्त हुआ? तो पद्मा सचदेव को उन्नीस सौ इकहत्तर ईस्वी में मेरी कविता मेरे गीत के लिए जो है साहित्य अकादमी पुरस्कार से सम्मानित किया गया उन्नीस सौ इकहत्तर ईस्वी में। तो इसका जो आंसर है वो ऑप्शन सी है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, मुक्ति बोध का जन्म हुआ था। तो मुक्ति बोध का जन्म जो है 1917 ईस्वी में हुआ था। तो इसका जो आंसर है वो ऑप्शन ए है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कृष्णा सोबती की रचना है। तो निम्न में से कृष्णा सोबती की जो रचना है वह है बादलों के घेरे। तो इसका जो आंसर है वो ऑप्शन सी है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, रूपांबरा किस कवि का काव्य संग्रह है? तो रूपांबरा जो है निम्न में से अज्ञेय जी की काव्य संग्रह है। तो इसका जो आंसर है वो ऑप्शन डी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भूषण ने अपने काव्य की रचना किस भाषा में की? तो भूषण ने अपने काव्य की रचना जो है वह ब्रज भाषा में की। तो इसका जो आंसर है वो ऑप्शन डी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, त्रिलोचन जी का मूल नाम क्या था? तो त्रिलोचन जी का मूल नाम जो है वासुदेव सिंह था। तो इसका जो आंसर है वो ऑप्शन बी है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, मांझा प्रवास का भाषांतर किसने किया? तो मांझा प्रवास का भाषांतर जो है निम्न में से अमृतलाल नागर ने किया। तो इसका जो आंसर है वो ऑप्शन डी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कृष्ण कुमार का यात्रा वृत्तांत है। तो निम्न में से कृष्ण कुमार का यात्रा वृत्तांत जो है अब्दुल मजीद का छुरा है। तो इसका जो आंसर है वो ऑप्शन डी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ज्ञानद्रपति का जन्म हुआ था। तो ज्ञानद्रपति का जो जन्म है वह झारखंड में हुआ था। तो इसका जो आंसर है वो ऑप्शन ए है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, अपने अपने पिंजरे के लेखक हैं। तो अपने अपने पिंजरे के जो लेखक हैं वह मोहन नैमी नैमिष राय है। तो इसका जो आंसर है वो ऑप्शन ए है। तो यह जो था टॉप फिफ्टीन क्वेश्चन था जो बिहार पुलिस कांस्टेबल के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो आशा करता हूँ कि यह वीडियो आपको अच्छा लगेगा।